हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। दोस्तों, वैसे तो ये वीडियो बनाने की फरमाइश जो है वो मुझे काफ़ी बंदों ने की है। लास्ट में सौम्यदीप जी ने बोला कि अब बाकी में ये वीडियो जो है कब बनाने वाले हो। सो I promise के दो दिन में जो है मैं ये वीडियो बनाने वाला हूँ। सो जस्ट ये वीडियो लेके मैं जो है आपके लिए आया हूँ। और ये पर्टिकुलर जो गेम है वो Viswanathan Anand जी की काफ़ी फेमस गेम है, क्योंकि ये blitz जो है वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल था 1994 का, जहाँ पे आनंद जी का मुकाबला था Ilya Smirin के सामने। और वहाँ पे टॉस के बाद जो है Smirin को वाइट पीसेस मिले थे और Smirin के पास जो है सिक्स मिनट थे, जबकि आनंद जी के पास जो है वो फाइव मिनट्स थे। बट वहाँ पे आनंद जी अगर draw भी कर लेते देन वो जो है winner डिक्लेयर किए जाते, राइट। बट दूसरी ओर दोस्तों सामने वाले के पास वाइट पीसेस है एंड blitz में जो है एक मिनट का एडवांटेज काफ़ी बड़ा होता है। बट मज़ेदार बात यह है कि मूव नंबर फोर पे एक्चुअली आनंद जी ने जो है one minute and forty three second लिए सिर्फ अपनी मूव कंप्लीट करने के लिए, राइट। सो उसके बाद पोजीशन क्या हो गई कि वाइट के पास जो है वो five minutes and forty nine second थे और ब्लैक के पास यानी कि आनंद जी के पास सिर्फ तीन मिनट एंड ग्यारह सेकंड थे। और उसके बावजूद भी जो है वो उन्हें काफ़ी फास्ट एंड काफ़ी एक्यूरेट खेलते हुए जो है ये गेम विन की थी। इसलिए उनको जो है दोस्तों जब वो छोटे थे तब उनको लाइटनिंग किड बोला जाता था। तो आइए देखते हैं उनकी ये गेम। और दोस्तों ये जो है काइंड ऑफ mystery है कि उन्होंने जो है इतना टाइम क्यों लिया, क्योंकि एक ही मूव के बाद जो है वो पोजीशन main line में कन्वर्ट हो गई और वो पोजीशन है दोस्तों वो कई बार ऑलरेडी खेल चुके थे। सो आइए शुरू करते हैं गेम, जहाँ पे Ilya Smirin ने गेम की शुरुआत ई फोर से की and now E five, knight F three and knight to F six, और ये जाना जाता है Petroff Defense या तो फिर Russian game. And now D four. Normally दोस्तों नाइट एफ सिक्स के बाद क्या होता है कि knight captures on E five खेला जाता है and then D six and now knight to F three back and अब जो है वो knight captures on E four खेला जाता है। रीज़न ये होता है कि आप जो है डायरेक्टली यहाँ पे जो है नाइट कैप्चर ई फोर के लिए नहीं जा सकते, अदरवाइज क्वीन ई टू और बाद में अगर अपनी नाइट सेव करते हो देन डिस्कवर चेक जो है वो काफ़ी डेडली हो सकता है। और यहाँ पे से आप जो है क्वीन ई सेवन खेलते हो बट देन आपका जो है एक पॉइंट चला जाएगा, क्योंकि queen captures on E four के बाद आप जो है डी सिक्स खेल सकते हो और बाद में वाइट जो है वो सिंपली डी फोर खेल के गेम को कंटिन्यू करता है। सो नाइट कैप्चर्स ई फाइव के बाद first D six, now knight पे attack, knight F three and now knight captures on E four और अब जो है D four and D five, इस तरह से जो है वो गेम कंटिन्यू होती है, राइट। बट हमारी गेम में क्या हुआ कि नाइट एफ सिक्स के बाद वाइट ने एक्चुअली यहाँ पे जो है वो डी फोर खेला and now knight captures on E four and now knight captures on E five. और दोस्तों इस पर्टिकुलर पोजीशन पे जो है वो आनंद जी ने तकरीबन one minute and forty three second लिए। और क्या हुआ कि दो मूव के बाद जो है वो पोजीशन जो मैंने अभी आपको दिखाई थी उसी में जो है वो गेम कन्वर्ट हो गई, या कि मेन लाइन में, जो कि आनंद जी के पास जो है काफ़ी बड़ा एक्सपीरियंस था उस लाइन को खेलने का। उसके बावजूद भी जो है उन्होंने वहाँ पे इतना टाइम क्यों लिया, राइट, वो पता नहीं। सो इस पोजीशन में जो है आनंद जी ने डी सिक्स खेला और नाइट पे अटैक है and now knight to F three and now D five. So देखिए ये पोजीशन जो है वो सेम हो गई। यहाँ पे वाइट की मूव है, सो वाइट ने यहाँ पे खेला bishop to just D three and now knight to C six, castling short Bishop E seven, C four, now knight to B four. So bishop पे अटैक है and bishop to E two and now bishop to E six, knight to C three. और ऑफकोर्स दोस्तों हम यहाँ पे जो है इस पॉन को कैप्चर करने के लिए नहीं जा सकते, अदरवाइज नाइट जा रही है। और यहाँ पे गेम में जो है एक्चुअली आनंद जी ने जो है वो कैसल किया and now bishop to E three and now bishop to F five, rook to C one and now D takes on C four and now bishop captures on C four, C six, knight to E five and now knight captures on C three, B captures on C three and now knight to D five. So bishop पे भी अटैक है एंड uh, यहाँ पे जो है वो सॉर्ट ऑफ पॉन पे अटैक है। दूसरी ओर हम जो है अपनी नाइट को सेंट्रलाइज कर रहे हैं और इस पोजीशन में वाइट ने एक्चुअली जो है वो क्वीन टू बी थ्री खेला। वो दोस्तों यहाँ पे देखिए रीज़न ये है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपके जो है पॉन ऑन बी सेवन पे अटैक है और दूसरा knight bishop and bishop sorry knight bishop and queen तीनों मिलके जो है वो एफ सेवन पॉन पे अटैक करे। सो हम यहाँ पे नाइट तो मूव नहीं कर सकते। सो वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि यहाँ पे आनंद जी ने क्या खेला होगा। रेडी दोस्तों, यहाँ पे आनंद जी ने खेला एफ सिक्स और Smirin ने जो है ऑलमोस्ट तुरंत ही जो है वो queen captures on B seven खेल दिया। सो, उनका यहाँ पे कैलकुलेशन ये था कि queen captures on C six के बाद क्या होगा कि इस नाइट को जो है सेव नहीं किया जा सकता। यहाँ पे आनंद जी ने जो है वो सिंपली ई फाइव पे जो है उस पीस को कैप्चर कर लिया and now queen captures on C six. और अब देखिए इस नाइट पे जो है वो सिंपली यहाँ पे दो अटैक है। सो आनंद जी ने जो है वो बिशप टू ई फोर खेल के और नाइट को सेव किया। और यहाँ पे दोस्तों कुछ ऑप्शन है। फॉर एग्जांपल अगर आप एफ थ्री के लिए जाते हो सो यहाँ पे वाइट का आइडिया ये है कि जैसे ये बिशप मूव होता है ई फोर से, वो जो है simply bishop captures D five या तो फिर queen captures on D five जो है वो खेलना चाहता है। और इस पोजीशन में दोस्तों एक्चुअली ब्लैक के पास जो है एक काफ़ी अमेजिंग रिसोर्स है और वो रिसोर्स है दोस्तों king to H eight. Simply जो है आप नाइट को इस पिन में से ही हटा दो ताकि जब भी पॉन कैप्चर्स ऑन ई फोर आए simply knight captures on E three और यहाँ पे ब्लैक के पास जो है एक एक्स्ट्रा पीस रहेगा, से rook captures F eight but then queen captures F eight. और अब जो है इवन रुक सी एट खेल के हम इस बिशप को भी विन करने की ट्राई कर सकते हैं। सो यहाँ पे जो है वो पॉन कैप्चर करना जो है वो नामुमकिन है। सो यहाँ पे ब्लैक जो है जस्ट विनिंग है। उसी तरह से दोस्तों F three king H eight and now से आप जो है वो पहले bishop to F two save करते हो और अभी भी आपका यही पॉइंट है कि अब ये बिशप मूव होगा देन जो है वो नाइट जा रही है। बट यहाँ पे आनंद जी के पास जो है काफ़ी अच्छा रिसोर्स है and that is rook to F six. So पहले जो है वो क्वीन पे attack and after queen to A four simply जो है वो knight to B six. So अब जो है वो क्वीन एंड बिशप दोनों पे अटैक है और से आप जो है यहाँ पे queen to just B three खेलते हो but then knight captures on C four and now queen capture C four के बाद bishop to D five and अब ब्लैक जो है यहाँ पे विन हो रहा है। सो, इसीलिए बिशप टू ई फोर के बाद यहाँ पे एक्चुअली Smirin ने वो पॉन कैप्चर किया ऑन ई फाइव और अब जो है वो एक्चुअली वाइट के पास तीन पॉन है पीस के बदले में। और पोजीशन देखिए दोस्तों इतनी ईजी नहीं है। यहाँ पे जो है अगर हम केयरफुल नहीं रहते हैं देन सिंपली जो है वो रुक टू डी वन भी आ सकता है, राइट।
सो अब आनंद जी ने जो है अपनी नाइट को अनपिन किया with king to H eight, ताकि अगर रुक डी वन आता है देन वो सिंपली जो है वो knight captures on E three खेल सकते हैं, जिसमें बिशप जो है क्वीन पे अटैक करता है एंड से अब rook captures D eight but then bishop captures C six and यहाँ पे जो है वो ब्लैक विनिंग है, राइट। रीज़न ये है कि rook captures F eight then rook captures F eight, और अभी भी देखिए कि हमारे पास जो है वो सिंपली दो बिशप है। यहाँ पे आपको उसको जो है वो नाइट को कैप्चर करना पड़ेगा, then rook captures F one के बाद two bishop versus one bishop and position जो है वो कम्प्लीटली ब्लैक के लिए विनिंग है। सो, इसीलिए गेम में क्या हुआ दोस्तों कि किंग टू एच एट के बाद एक्चुअली जो है वो बिशप टू डी फोर खेला गया और ये जो है वो गेम की काफ़ी बड़ी मिस्टेक है। बट यहाँ पे दोनों में से किसी प्लेयर ने जो है इस चीज़ को रियलाइज़ नहीं किया। यहाँ पे जो है आप actually knight captures on C three खेल सकते हो और क्वीन पे अटैक है, साथ साथ जो है इस बिशप पे भी जो है वो क्वीन अटैक कर रही है और दूसरी चीज़ कि इस बिशप को कैप्चर नहीं किया जा सकता, अदरवाइज नाइट जो है वो सी थ्री पे उसको सपोर्ट कर रही है। दैट मीन्स जैसे ही आप जो है क्वीन मूव करते हो दोस्तों, यहाँ पे ब्लैक जो है simply queen captures D four खेलता है एंड तुरंत ही जो है वो एक्चुअल में वो वाइट को रेजिग्नेशन देना पड़ता। But bishop to D four के बाद uh, इस पोजीशन में आनंद जी के पास जो है टाइम काफ़ी कम था। सो यहाँ पे उन्होंने खेला रुक टू सी एट, पहले क्वीन पे अटैक किया and now queen to A six and now knight to F four and now F three bishop पे अटैक है and first rook to C six. और यहाँ पे से आप जो है क्वीन टू बी फाइव जाते हो, then A six and then आपको जो है क्वीन ए फोर जाना पड़ेगा और ये जो है वो सेम लाइन में कन्वर्ट हो रही है। सो गेम में क्या हुआ कि रुक टू सी सिक्स के बाद एक्चुअली वाइट ने क्वीन टू ए फोर खेला and now rook captures on C four. So temporary action sacrifice and now queen captures on C four, bishop to D three. So यहाँ पे आनंद जी को जो है वो अपना एक्शन तो वापस मिल ही रहा है, राइट, क्योंकि बिशप जो है क्वीन एंड रुक दोनों पे फोक कर रहा है और वाइट ने यहाँ पे क्वीन टू सी सिक्स खेला। सो यहाँ पे आनंद जी को जो है कुछ और भी ज़्यादा मिला, क्योंकि अब दोस्तों knight to E two check, king H one and now knight captures on D four और ये नाइट जो है क्वीन पे अटैक कर रही है। सो वहाँ पे जो है नाइट को मारना force and after bishop captures F one, rook captures F one and now queen captures on D four. So अब देखिए तो वाइट के पास जो है वो सिर्फ दो ही पॉन है, ब्लैक के पास एक्स्ट्रा पीस है, बस यहाँ पे पोजीशन है वो जस्ट काफ़ी अच्छी है। बट यहाँ पे दोस्तों टाइम जो है वो क्रूशियल फैक्टर था और इस पोजीशन में वाइट ने एक और गलती की, उन्होंने खेला एफ फोर। सो अब queen captures on simply E five और इस सेक्रीफाइस को लिया नहीं जा सकता, अदरवाइज रुक कैप्चर्स एफ वन जो है वो चेकमेट हो रही है। सो नाउ जी थ्री खेला गया। सो अब जो है वो वाइट के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉन है ये पूरे पीस के बदले में। Queen C five, queen E four, bishop to F six and now king to G two and now rook to C eight. So यहाँ पे थ्रेट है सिंपली जो है वो rook to sorry queen to C two खेल के क्वीन को एक्सचेंज किया जाए। सो रुक टू एफ टू जो है खेला गया, बट अब आनंद जी ने जो है दूसरी तरीके से क्वीन को एक्सचेंज की with queen C six, now queen captures, rook captures and G four and now H six, king F three and now rook C three check, king E four and now king H seven, rook E two Rook c four check, king f five, rook c five check, king e six and rook to c four, rook f two and now king g six. So यहाँ पे जब भी आप जो है वो एफ फाइव पुश करते हो, सिंपली किंग जो है वो आगे पुश आगे आ जाएगा जी फाइव पे एंड देन वाइट के जो है किंग साइड के पॉन फॉल होना शुरू हो जाएंगे। इस पोजीशन में एच थ्री खेला गया and now rook to c three, so pawn on h three पे अटैक है एंड आफ्टर रुक एच टू यहाँ पे आनंद जी ने जो है वो रुक टू एफ थ्री खेला। सो अब दोस्तों इस पॉन को अगर सेव करना है देन आपको उसको पुश करना ही पड़ेगा। So f five check and now king to g five और अब किंग जो है वो सिंपली एच फोर पे जाएगा, देन ये सारे पॉन जो है वो फॉल होना शुरू हो जाएंगे टर्न बाय टर्न। यहाँ पे जो है ए फोर गेम में खेला गया and now king to h four and now king to d five. So दोस्तों यहाँ पे जो है rook captures on h three perfectly winning है, बट आनंद जी ने पहले जो है पॉन ऑन ए फोर को विन किया with rook to a three and now king c six, rook captures on a four, king b seven and now a five, king to b six and finally जो है रुक टू ए थ्री वापस से जो है एच थ्री पॉन पे अटैक किया and king to b five के बाद रुक कैप्चर्स ऑन एच थ्री और इस पोजीशन में जो है वो एक्चुअली इलिया स्मिरिन ने रेजिग्नेशन दे दिया और आनंद जी जो है वो वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल से फाइनल में पहुंच गए। सो दोस्तों कैसी लगी Viswanathan Anand जी की ये गेम और आज का ये वीडियो, आई होप मेरा वीडियो जो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।